जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel read and learn with mister Abhay में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम संख्या पद्धति के एक विशेष टॉपिक सीरीज वाले प्रश्न का अध्ययन करेंगे। दोस्तों, ये जो टॉपिक है इससे अक्सर आपके परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं, तो आइए इसके कॉन्सेप्ट को और इसके ट्रिक को अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, जो भी सवाल सीरीज पे बनते हैं वो एक खास पैटर्न पे बनाए जाते हैं। उस पैटर्न को समझने की बात है। जब हम उसके पैटर्न को समझ जाएंगे तो सवाल को बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे सीरीज वाले प्रश्न, और सीरीज वाले ये जो प्रश्न बनते हैं N upon A into B type के बनते हैं, N upon A into B type के बनते हैं। आइए दोस्तों, इसके पूरे कॉन्सेप्ट को हम इसमें समझेंगे। आप देख पा रहे होंगे कि टाइप वन, टाइप वन का सवाल क्या है, क्वेश्चन वन है कि one upon two into three plus one upon three into four plus one upon four into five plus dot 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 plus one upon nine into ten is equal to क्या होगा। ये आपके ऑप्शन है one upon five, two upon five, two upon ninety nine और नन ऑफ दीज. तो दोस्तों, सबसे पहले इस सवाल को हल करने के लिए हम इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि आखिर इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, ये सवाल लगता कैसे है। उसके बाद हम ट्रिक को भी देखेंगे जिससे हम एक सेकंड में इसका उत्तर दे, दे सकते हैं। तो दोस्तों, आप अगर बात करें one upon two into three की, तो दोस्तों अगर इस सीरीज को आप ध्यान से देखेंगे तो ये सीरीज है, इसको अगर हम तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा one upon two minus one upon three, one upon two minus one upon three. इसको आप सोल्यूशन इसका हल करके दे सक, देख सकते हैं। इसका एलसीएम हो जाएगा टू इंटू थ्री और ये हो जाएगा, यहाँ पे आएगा टू से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री और ये थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये बचेगा टू। ये आपके सामने आ गया one upon two into three. तो दोस्तों, जब भी, जब भी दो कोई भी सीरीज हो one upon two into three चाहे कुछ भी हो, अगर उनका अंतर ऊपर दिया हो तो आपको जान जाना है कि वन अपान करके उसको घटाया गया है। तो आइए इसको हम फैक्टर करते हैं। इसका one upon two into three है तो इसको हम अलग कर लेंगे, one upon two minus one upon three, one upon two minus one upon three हो जाएगा प्लस। अब देख रहे हैं कि one upon three into four है तो इसमें भी एक का अंतर है, एक ऊपर दिया हुआ है तो इसका भी हो जाएगा one upon three minus one upon four plus. फिर इसको भी आप देख पा रहे होंगे कि one upon four minus five है और इन दोनों का अंतर वन है और ऊपर वन लिखा है, तो इसका भी मतलब हो गया कि वन अपान फोर में से वन अपान फाइव घटाया गया है, plus dot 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 हम आगे बढ़ेंगे प्लस। यहाँ भी आप देख पा रहे होंगे कि one upon nine into ten है और दोनों का अंतर वन है और वन ऊपर लिखा हुआ है, यानी वन अपान नाइन से वन अपान टेन को क्या किया गया है, माइनस किया गया है।
अब दोस्तों आप देख पा रहे होंगे ये है वन अपान टू, यहाँ पे वन अपान थ्री है, ये वन अपान थ्री कट जाएगा, माइनस वन अपान फोर से प्लस वन अपान फोर कट जाएगा। इसी तरह plus minus one upon five से यहाँ प्लस वन अपान फाइव रहेगा, कट जाएगा। उसी तरह यहाँ पे माइनस, देखिए सबसे पहले माइनस वाला आ रहा है, उसके बाद प्लस वाला कट रहा है, तो यहाँ प्लस वाला है तो इसके पहले माइनस वाला रहा होगा, इससे ये कट जाएगा। अब बच जाएगा वन अपान टू और यहाँ बच गया माइनस वन अपान टेन, तो इसी को आपको ऐड कर देना है, one upon two minus one upon ten. इसका हम एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम हो जाएगा टेन, टू से डिवाइड करेंगे टू फाइव जा टेन होता है तो पाँच हो जाएगा यहाँ, और दस से एक बार तो यहाँ पे एक हो जाएगा। पाँच में से दो घटा, पाँच में से एक घटाएंगे तो बचेगा चार बटा दस, इसको हम कैंसिल कर देंगे, दो दूना के चार होता है और दो पचे दस होता है, तो बचेगा दो बटा पाँच। दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी दो बटे पाँच करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों ये रहा आपका बेसिक कॉन्सेप्ट। बेसिक कॉन्सेप्ट से आप इस सवाल को इस तरह से लगा सकते हैं। बात अगर ट्रिक की करें, ट्रिक की, तो ट्रिक भी इसका बहुत ही सिंपल सा है। जो ट्रिक बनता है वो सीधे बेसिक कॉन्सेप्ट से ही बनता है दोस्तों। तो ट्रिक पे आप थोड़ा सा जब ध्यान देंगे तो ट्रिक क्या इसका है, one upon F minus one upon L, one upon F minus one upon L, आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। अब दोस्तों एफ और एल को समझना है। दोस्तों एफ माने फर्स्ट, एफ से हो गया फर्स्ट और एल से हो गया लास्ट। इस चीज को आपको समझना है। यानी ये कह रहा है कि एफ सीरीज का पहला जो है वो इसे एफ से करेंगे, जो हल है उसको एफ से करेंगे, और इसको जो लास्ट वाला है उसको एल से करेंगे, यानी ये एफ हो गया और ये हो गया एल। अब इसी को one upon F, one upon F के जगह क्या रखेंगे, टू, एफ की जगह क्या आ गया टू, तो यहाँ पर रख देंगे two minus one upon L, L के जगह क्या आ गया टेन, तो रख देंगे वन अपान टेन। अब इसी का हम एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा टेन, टू से डिवाइड करेंगे फाइव बार जाएगा और टेन से वन बार, तो इसको हम पाँच में से एक घटाएंगे तो बचेगा चार, चार बटा हो जाएगा दस, टू से डिवाइड करेंगे दो दूना एक चार, दो पचे दस, तो ये आपका आंसर आ जाएगा टू बटा फाइव। तो दोस्तों जो बेसिक कॉन्सेप्ट है सेम वही ट्रिक बनाया गया, उसके लास्ट स्टेप को हमने क्या किया, लास्ट स्टेप को डायरेक्ट उठा लिया, इसको कैंसिल करने का झमेला खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आइए इसी टाइप का एक अगला सवाल हम हल करते हैं।
दोस्तों अगला सवाल आपके सामने है कि one upon three into four plus one upon four into five plus one upon five into six plus ऐसे ऐसे डॉट डॉट गया है plus one upon ninety nine into hundred. ये आपको सीरीज दी हुई है। तो दोस्तों ध्यान देना है कि ये ये सीरीज में एक का अंतर है और एक ऊपर दिया हुआ है, आपको इस चीज़ को ध्यान देना है। चार में से आप पाँच, पाँच में से चार घटाएंगे एक आएगा, एक ऊपर दिया हुआ है, यानी इसका मतलब है कि one upon three minus one upon four किया गया है। तो इस पैटर्न को आपको याद रखना है और जब ये पैटर्न आपको मिल जाए तो आपका सीधा सा ट्रिक होता है one upon F minus one upon L. दोस्तों एफ का मतलब हो गया फर्स्ट, तो पहला हर क्या है इसका तीन है, तो इसको एफ मान लेंगे, और लास्ट वाला क्या है हंड्रेड है, तो इसको मान लेंगे हम एल। अब लिख देना है one upon F one upon three minus one upon L one upon hundred. अब इसको हम इसका एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा थ्री हंड्रेड, तीन से डिवाइड करेंगे सौ बार जाएगा, सौ का गुणा एक में होगा तो ये हो जाएगा सौ माइनस सौ से करेंगे तीन बार जाएगा, तीन का गुणा एक में होगा तो तीन, सौ में से तीन घटाएंगे तो बचेगा संतानवे बटा तीन सौ। तो दोस्तों ये हो गया आपका ट्रिक। आप बेसिक से भी लगा सकते हैं और ट्रिक से भी लगा सकते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा ए। तो दोस्तों ये फर्स्ट टाइप के सवाल ऐसे पूछे जाते हैं। आइए हम सेकेंड टाइप का सवाल किस तरह से पूछा जाता है उसकी तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों टाइप नंबर टू आपके सामने है। ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और दोस्तों आपको ध्यान देना है कि इस तरह के सवाल को लगाने के लिए आपको सेम फॉर्मेट पे इस सवाल को सेट करना होता है। सवाल है कि one upon five one upon five into seven plus one upon seven into nine plus one upon nine into eleven plus dot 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 one upon twenty three into twenty five. दोस्तों पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि इन दोनों का अंतर ऊपर लिखा होना चाहिए। अब पाँच में सात में आप पाँच घटाएंगे तो दो बच रहा है, लेकिन यहाँ पे एक लिखा हुआ है, तो इसको आप one upon five minus one upon seven नहीं लिख सकते। अगर आप इसे चाहें कि one upon five into seven को आप लिख लें कि one upon five minus one upon seven, तो दोस्तों ये सवाल आपका सही नहीं होगा, क्योंकि जैसे ही one upon five upon seven लिखेंगे, इसको अगर आप हल करेंगे one upon five minus one upon seven, अगर इसको आप हल करेंगे तो फाइव इंटू सेवन इसका एलसीएम हो जाएगा, सेवन ऊपर जाएगा, यहाँ पे फाइव जाएगा, तो हो जाएगा two upon five into seven. यानी फॉर्मेट को सेट होने के लिए इन दोनों का अंतर ऊपर होना चाहिए जो हमारे सीरीज में नहीं है। अगर ये हमारे सीरीज में होता तो हम इसको one upon five minus one upon seven लिख के पिछले सवाल की तरह हल कर लेते। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसमें क्या करेंगे, दो का गुणा कर देंगे और दो का भाग कर देंगे, यानी हमने दो से भाग कर दिया और दो से सीरीज में ऊपर गुणा कर देंगे तो हो जाएगा two upon five into seven plus two upon seven into nine plus two upon nine into eleven plus dot dot आगे बढ़ेंगे हम two upon twenty three into twenty five. दोस्तों ध्यान देना है, हम मल्टीप्लाई दो से क्यों किए हैं, क्योंकि इन दोनों का अंतर जब तक ऊपर नहीं रहेगा तब तक आप इसको direct one upon five minus one upon seven नहीं लिख पाएंगे। सेम फॉर्मेट पर सेट करने के लिए हमने क्या किया, दो से ऊपर, क्यों दो से गुणा किया, क्योंकि इन दोनों का अंतर दो है, तो दो से ऊपर गुणा कर दिया, दो से नीचे गुणा कर दिया, तो इस, इस सीरीज में कोई अंतर नहीं आएगा। दोस्तों आइए इसको हल करते हैं। वन अपान टू बाहर हो जाएगा। अब इसको आप लिख सकते हैं, देखिए two upon five into seven को आप लिख सकते हैं one upon five minus one upon seven, तो इसको लिख लेंगे one upon five minus one upon seven plus, इसको भी लिख सकते हैं one upon seven minus one upon nine plus, इसको भी लिख सकते हैं one upon nine minus one upon eleven plus. आगे बढ़ेंगे, one upon twenty three minus one upon twenty five. दोस्तों अब इसी को हमको सॉल्व कर देना है। वन अपान सेवन से वन अपान सेवन कटेगा, वन अपान नाइन से वन अपान नाइन कटेगा, इलेवन से यहाँ वाला इलेवन कट जाएगा, ट्वेंटी थ्री से इधर वाला ट्वेंटी थ्री कट जाएगा। आपके पास बच गया वन अपान फाइव और minus one upon twenty five. दोस्तों इसी को हम सॉल्व कर देंगे। वन अपान टू बाहर है, one upon five minus one upon twenty five. दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना है, वन अपान टू बाहर हो जाएगा, इसका एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, पाँच से भाग देंगे पाँच बार जाएगा और ट्वेंटी फाइव से भाग देंगे तो एक ही बार जाएगा। दोस्तों इसे हम यहाँ सॉल्व कर लेते हैं। वन अपान टू बाहर है, पाँच में से घटाएंगे चार बचेगा और नीचे बचेगा ट्वेंटी फाइव, टू से ये कैंसिल हो जाएगा, टू टाइम्स जाएगा, यानी आपका हो गया दो बटा ट्वेंटी फाइव, यानी इसका उत्तर आ जाएगा दो बटा पच्चीस। दोस्तों अभी तक आपने इस सवाल के बेसिक मेथड को समझा, अब आइए इसके ट्रिक को समझने का प्रयास करते हैं।
इसका ट्रिक एकदम सिंपल है। ट्रिक में क्या है, one upon D, one upon D into one upon F minus one upon L. दोस्तों जो पिछले आ, सवाल का जो ट्रिक था उसमें वन अपान डी नहीं था, उसमें आपको केवल one upon F minus one upon L दिया हुआ था, लेकिन इसमें वन अपान डी दिया हुआ है। डी का मतलब है डिफरेंस, डी का मतलब है डिफरेंस, एफ का मतलब हो गया फर्स्ट और एल का मतलब हो गया लास्ट। यानी आपको सबसे पहले इन श्रेणी के डिफरेंस को देखना है। तो डिफरेंस कितना है, अंतर कितना है, दो का। दोस्तों अगर अंतर यहाँ पे लिखा हो, दो यहाँ पे लिखा हो, तो आपको यहाँ पे डी लगाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पे वन लिखा हो और इनका कोई डिफरेंस, सेम डिफरेंस आ रहा हो, तो उसको यहाँ पे आपको लिखने की जरूरत पड़ेगी। देखिए सबका डिफरेंस क्या है, दो है, तो आप लिखेंगे, और फर्स्ट आपको पता ही हो गया, फर्स्ट फाइव है और लास्ट ट्वेंटी फाइव है। तो one upon D, one upon D की जगह पे हम क्या रखेंगे, डिफरेंस हमारा आया है टू, श्रेणी में डिफरेंस टू है, बटा वन अपान एफ क्या है, वन अपान हो जाएगा, एफ के जगह पे हम पाँच रख देंगे, माइनस लास्ट है पच्चीस, तो रखेंगे वन अपान ट्वेंटी फाइव। इसी को दोस्तों सॉल्व कर देना है। वन अपान टू, पच्चीस का जब हम लेंगे एलसीएम तो हो जाएगा पच्चीस, पाँच पचे पच्चीस होता है, पाँच माइनस एक, तो ये हो जाएगा one upon two into four upon twenty five. अब टू से आप डिवाइड कर देंगे, टू टू जा फोर होता है, तो हो जाएगा टू अपान ट्वेंटी फाइव, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा टू अपान ट्वेंटी फाइव। यानी दोस्तों इस तरह की जो भी श्रेणी आपके सामने मिलेगी उसमें आपको तुरंत चेक करना है कि क्या श्रेणी का अंतर कुछ है। अगर श्रेणी का अंतर कुछ है और ऊपर उतना ही अंतर दिया हुआ है तब तो आप one upon F minus one upon L करके लगा लेंगे। लेकिन अगर श्रेणी में अंतर दिया हुआ हो और ऊपर वन दिया हुआ हो तो आपको one upon D into one upon F minus one upon L लगाकर ही उस सवाल को सॉल्व करना। आइए दोस्तों इसी श्रेणी का अगला सवाल हल करते हैं। दोस्तों अगला सवाल आपके सामने है one upon ten into fifteen plus one upon fifteen into twenty plus one upon twenty into twenty five plus one upon ninety five into hundred. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इन दोनों का जो अंतर है, टेन इंटू फिफ्टीन में अंतर फाइव है, फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी में जो अंतर है वो फाइव है या डिफरेंस वो है फाइव है। यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं कि ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी फाइव में डिफरेंस क्या है, फाइव है, और नाइन्टी फाइव इंटू हंड्रेड में भी डिफरेंस आपका फाइव है। दोस्तों <clears throat> अगर ये फाइव इसके ऊपर रहता तो हम इसको one upon ten into minus one upon fifteen कर लेते, लेकिन अगर ये अंतर केवल नीचे दिख रहा है ऊपर वन है तो आपको ट्रिक बताया गया है। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, लिखना है one upon D into one upon F minus one upon L. दोस्तों चूंकि ये हमने आपको पीछे बता दिया है डी डिफरेंस है, इन दोनों का डिफरेंस डी फर्स्ट, फर्स्ट यानी ये टेन, इसको एफ से डिनोट करेंगे और लास्ट ये एल, अंतिम वाला या पहला वाला और अंतिम वाला। तो one upon D, one upon D क्या हो जाएगा, डी फाइव है तो डी की जगह आप पाँच रख देंगे। वन अपान एफ, एफ क्या है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं टेन है तो वन अपान टेन कर देंगे और minus one upon L hundred है तो हंड्रेड कर देना है। बस इतना सा काम करना है और आपको, आपको इस सवाल को सॉल्व कर देना है। दोस्तों जब सॉल्व करेंगे तो इसका हो जाएगा हंड्रेड, एलसीएम हो जाएगा हंड्रेड, टेन से डिवाइड करेंगे तो टेन टाइम्स जाएगा, ये टेन हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा। दोस्तों one upon five into ten में से वन माइनस करेंगे तो नाइन हो जाएगा बटा हंड्रेड। अब इसी को सॉल्व कर देंगे नाइन अपान फाइव हंड्रेड, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों या तो आप बेसिक से करिए या तो ट्रिक से करिए, बस आपको ध्यान देना है कि इसका जो डिफरेंस आ रहा है ये ऊपर वन है और डिफरेंस कोई आ रहा है तो आपको ये वाला सूत्र लगाना है। अगर नीचे कोई डिफरेंस है और यही डिफरेंस ऊपर दिया है तो आपको simply one upon F into one upon L लगाना है। तो दोस्तों आइए इसी टाइप के एक अगले सवाल को भी हम करते हैं जिससे हमारा कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो सके। दोस्तों सवाल आपके सामने है कि one upon seven into hundred plus one upon sorry one upon seven into eleven plus one upon eleven into fifteen plus one up one upon fifteen into nineteen और plus one upon thirty one into thirty five. तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसका जो डिफरेंस है वो फोर है, इसका भी डिफरेंस फोर है, यानी सबका डिफरेंस फोर है और फोर ये डिफरेंस है और ऊपर वन लिखा है तो आपके लिए सीधा सा फार्मूला हमने बता रखा है one upon D into one upon F minus one upon आपको एल कर देना है। इसी पे आप इस सवाल को रख देंगे और सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के बाद हम उत्तर को कमेंट बॉक्स में जरूर दें जिससे हमें पता चल सके कि आपको ये सवाल अच्छे से समझ में आया है। चलिए दोस्तों आइए हम टाइप थ्री की तरफ तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों आइए देखते हैं कि टाइप नंबर थ्री के सवाल किस टाइप से बनते हैं। दोस्तों जो टाइप हम आगे बढ़ते जा रहे हैं सेम वो पिछली ही टाइप है, बस उसमें थोड़ा सा अंतर है जिसे हमें फॉर्मेट को सेट करना है। तो दोस्तों आइए देखते हैं इस सवाल को हम कैसे आसानी से लगा सकते हैं। दिया है one upon two plus one upon six plus one upon twelve plus one upon twenty plus one upon thirty plus dot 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 one upon N into N plus N into N plus one. दोस्तों ये सवाल एक सेम फॉर्मेट पे है, बस ये सवाल को थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वन अपान टू है, यहाँ पे वन अपान सिक्स है, वन अपान ट्वेल्व है। तो दोस्तों आप इसको ऐसे लिख सकते हैं one upon one into two, two को लिख सकते हैं one into two plus six को क्या लिख सकते हैं one upon two into three plus twelve को क्या लिख सकते हैं one upon three, three into four plus twenty को क्या लिख सकते हैं one upon four into five plus thirty को क्या लिख सकते हैं one upon five into six plus ऐसे ऐसे बढ़ेंगे आगे S O S one, one upon N into N plus one. देखिए दोस्तों ये टाइप फर्स्ट की के पैटर्न पे ये सवाल आपका सेट हो चुका है। क्या कह रहा है कि One upon one into two, इसका डिफरेंस आपको देखना है, डिफरेंस क्या है, टू में से वन घटाएंगे वन आ जाएगा और ऊपर भी उतना ही दिया है, यहाँ भी डिफरेंस वन है, ऊपर वही दिया है। तो आपको क्या करना है, simply one upon L, one upon F minus one upon L कर देना है, आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। तो वन अपान एफ क्या होगा, वन अपान एफ फर्स्ट क्या है, एफ वन है और लास्ट क्या है, एन प्लस वन है, जो लास्ट है वो एन प्लस वन है। तो आइए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। One upon one minus one upon N plus one, तो इसको, इसका जब एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा एन प्लस वन, वन से भाग करेंगे तो हो जाएगा N plus one minus N plus one से इसमें भाग करेंगे तो एक बचेगा, तो ये हो जाएगा एक, एक से एक ये कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा N upon N plus one. तो दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर जो डी है वो राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह का जो भी सवाल है वो एक निश्चित फॉर्मेट पर आता है और आपको बस फॉर्मेट को समझने की बात है। जैसे ही आप इस फॉर्मेट पे ध्यान देंगे तो ये फॉर्मेट जब आप समझ जाएंगे तुरंत आपका आंसर आपके सामने होगा। आइए दोस्तों अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों अगला सवाल भी बहुत इंपॉर्टेंट है और दोस्तों जो भी आपको हम सवाल करा रहे हैं ये किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। तो आइए दोस्तों इस सवाल को हल करते हैं। Three upon four plus five upon thirty six plus seven upon one forty four plus ऐसे ऐसे बढ़ेंगे सत्रह अपान पाँच हज़ार एक सौ चौरासी प्लस उन्नीस अपान इक्यासी सौ। दोस्तों आपको फिर ये सवाल दे दिया गया और इसका पैटर्न आपको पता नहीं चल रहा होगा। तो दोस्तों इसको सबसे पहले आपको एक पैटर्न पे सेट करना है और जो भी सवाल होता है हमने पहले ही बता दिया है किसी न किसी पैटर्न पे होता है। तो दोस्तों यहाँ पे फोर लिखा है तो इस फोर को आप लिख सकते हैं वन इंटू फोर लिख सकते हैं। यहाँ पे फाइव लिखा है तो इसको लिख सकते हैं चार और इंटू नौ, चार नौ छत्तीस होता है तो लिख सकते हैं। अब देखिए इसका जो डिफरेंस है ये थ्री है, इसका डिफरेंस क्या हो गया फाइव है। इसी तरह इसको लिख सकते हैं नौ गुणे सोलह, सोलह नवा होता है एक सौ चौवालीस। फिर ऐसे हम आगे बढ़ते जाएंगे प्लस सत्रह बटा, दोस्तों इसको आप फैक्टर करेंगे तो इसको आप लिख पाएंगे चौंसठ गुणे इक्यासी। इससे आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप आएंगे उन्नीस बटा इक्यासी सौ है तो इसको आप लिख सकते हैं इक्यासी गुणे सौ। दोस्तों अगर आपको फैक्टर थोड़ा कठिन लगे तो आपको इस चीज़ को ध्यान देना है कि ये फॉर्मेट पे ही होता है और ऐसा फैक्टर करना है जिसका अंतर उन्नीस आ जाए, तो इक्यासी गुणे सौ इसका डिफरेंस हो जाएगा उन्नीस। अब आप देख पा रहे होंगे कि वन अपान फोर है, इसका डिफरेंस थ्री है, one upon nine, four upon four into nine है, इसका डिफरेंस फाइव है, यानी जो इसका डिफरेंस है ये ऊपर दिया हुआ है। तो इसको आप डायरेक्ट One upon F minus one upon L पे लगा सकते हैं। क्योंकि दोस्तों हमने आपको पीछे बता रखा है कि जब इसका डिफरेंस जो है, जो थ्री है, वो ऊपर दिया हो तो आपको direct one upon F minus one upon L कर देना है, इसमें आपको डिफरेंस से भाग देने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इस पे आप सवाल का उत्तर इसी से मिलेगा। वन अपान एफ, तो वन अपान एफ की जगह वन रख देंगे, माइनस यल क्या है, हंड्रेड है लॉस्ट, ये फर्स्ट, तो वन अपान हंड्रेड यहाँ पे रख देंगे। दोस्तों इसी को सॉल्व कर देना है, एलसीएम हमारा हो जाएगा हंड्रेड, ये हो जाएगा हंड्रेड माइनस वन, और हंड्रेड में से वन माइनस करेंगे तो ये नाइन्टी नाइन अपान हंड्रेड। दोस्तों हमारा आंसर आ गया नाइन्टी नाइन अपान हंड्रेड। अब ऑप्शन में आप जाएंगे तो ऑप्शन में आपके दिया है point nine, point nine five, point nine nine और वन पॉइंट नाइन वन। तो दोस्तों यहाँ पे जब हंड्रेड से आप डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा पॉइंट नाइन नाइन। तो ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों इस तरह से सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए दोस्तों इस सवाल के अगले टाइप की तरफ बढ़ते हैं, नहीं तो एक सवाल और करते हैं उसके बाद हम अगले टाइप की तरफ बढ़ेंगे। आइए दोस्तों टाइप थर्ड के लास्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है कि three upon one square into two square plus five upon two square into three square plus seven upon three square into four square और ऐसे ऐसे thirty nine upon nineteen square into twenty का स्क्वायर इक्वल टू व्हाट. तो दोस्तों हमने आपको पहले ही बता चुका है कि ये सवाल सेम फॉर्मेट पे होते हैं। तो वन का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा वन, और टू का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा फोर, प्लस फाइव अपान टू का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा फोर इंटू थ्री का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा nine, plus seven upon three का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा नाइन और फोर का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटीन। ऐसे आगे बढ़ेंगे हम, थर्टी नाइन, नाइनटीन का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा थ्री सिक्सटी वन इंटू ट्वेंटी का स्क्वायर करेंगे तो फोर हंड्रेड। दोस्तों इतना होने के बाद आपको पता चल रहा होगा कि ये टाइप नंबर टू का सवाल सेम मिल गया आपको। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे फोर में से वन माइनस करेंगे या डिफरेंस निकालेंगे तो थ्री हो जाएगा और यही थ्री ऊपर दिया हुआ है। फोर में से नाइन में से फोर घटाएंगे तो थ्री हो जाएगा, फाइव हो जाएगा और यही फाइव आपको ऊपर दिया हुआ है। तो दोस्तों हम आपको पीछे ही बता चुके हैं कि अगर डिफरेंस, जो डिफरेंस आ रहा है वो ऊपर दिया हुआ हो तो आपको direct one upon F minus one upon L कर देना है, आपको one upon D, one upon D से मल्टीप्लाई नहीं करना है। तो इसी पे हम इसका वैल्यू रख देंगे वन अपान एफ, एफ की जगह क्या होगा, एफ की वैल्यू हो जाएगी वन और एल की वैल्यू हो जाएगी फोर हंड्रेड। तो one upon one minus one upon L की जगह हम रखेंगे फोर हंड्रेड इसी को हमें दोस्तों सॉल्व कर देना है। एलसीएम हो जाएगा 400, एक से भाग देंगे 400 बार जाएगा, 400 का ऊपर गुणा होगा तो 400 हो जाएगा, 400 से फिर भाग देंगे एक बार जाएगा, एक का ऊपर गुणा कर देंगे एक हो जाएगा, 400 में से एक घटाएंगे तो थ्री थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन बचेगा बटा 400। दोस्तों यही आपका आंसर हो जाएगा। तो जब भी आपको इस श्रेणी से सवाल मिले तो आप उसके सबसे पहले उसको फॉर्मेट पे सेट कीजिए और जैसे ही सवाल आपके फॉर्मेट पे सेट होगा तुरंत आपका आंसर आपके सामने होगा। आइए दोस्तों इस टॉपिक के लास्ट टाइप की तरफ बढ़ते हैं। One plus one upon three into one plus one upon four bracket में into one plus one upon five, फिर ऐसे ऐसे one plus one upon twenty. इसका पूछ रहा है कि इसका आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आपको ध्यान देना है, कह रहा है कि one plus one upon three into one plus one upon four into one plus one upon five into आगे हम बढ़ेंगे one plus one upon twenty. दोस्तों आइए इसे सॉल्व करते हैं। इसका एलसीएम लेंगे तो थ्री हो जाएगा और थ्री थ्री को जोड़ेंगे तो three plus one four upon three into इसको जोड़ेंगे तो चार एकम चार एक पाँच अपान चार इंटू इसको जोड़ेंगे तो पाँच एकम पाँच पाँच एक छः अपान पाँच गुणे, ऐसे आगे हम बढ़ेंगे, इसको जोड़ेंगे तो बीस एकम बीस एक इक्कीस अपान बीस। दोस्तों अब आप देख पा रहे होंगे कि ये चार से चार कैंसिल हो रहा है, पाँच से पाँच कैंसिल हो रहा है, छः से यहाँ पे छः होगा जो कैंसिल हो जाएगा। अब इसी तरह यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे बीस होगा जिससे बीस कैंसिल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे चार से चार कैंसिल हुआ, पाँच से पाँच कैंसिल हो रहा है, छः से छः कैंसिल होगा, सात से छः से छः कैंसिल होगा, फिर सात से सात कैंसिल होगा, ऐसे ये सीरीज आगे बढ़ती जाएगी। तो यहाँ पे ट्वेंटी होगा और ट्वेंटी से ये ट्वेंटी कैंसिल हो जाएगा। अब क्या बचा दोस्तों, देखिए यहाँ पे बचा थ्री और यहाँ पे बचा ट्वेंटी वन। तो ट्वेंटी वन को ऊपर लिखेंगे ट्वेंटी वन बटा ये बचेगा थ्री। अब थ्री से हम डिवाइड करेंगे तो थ्री सेवन जा होता है ट्वेंटी वन, तो यही आपका आंसर हो जाएगा सेवन। यानी इस तरह के जब सवाल आए तो उसको आपको एक स्टेप बढ़ना है, एक स्टेप उसको पहले सॉल्व करना है और जैसे ही आप सॉल्व करेंगे तो देखेंगे कि ये सीरीज में से अंश से हर अंश से हर कटता जाएगा, केवल फर्स्ट वाला और लास्ट वाला बचेगा जिसको आप डिवाइड कर लेंगे और आपका आंसर आपके सामने होगा। आइए दोस्तों अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगला सवाल आपके सामने है one minus one upon five into one minus one upon six into one minus one upon seven into one minus one upon hundred. तो दोस्तों इसी तरह सेम पैटर्न पे इसको सॉल्व करना है। पाँच एक कम पाँच, पाँच में से एक घटाएंगे तो बचेगा चार बटा पाँच हो जाएगा गुणे छः कम छः, छः में से एक घटाएंगे तो पाँच बटा छः इंटू अब सेवन सात एकम सात, सात में से एक घटाएंगे तो छः बटा सात, ऐसे ये सीरीज आगे बढ़ती जाएगी।
इंटू एक सौ में से एक घटाएंगे तो ये हो जाएगा निन्यानवे और निन्यानवे बटा सौ। दोस्तों अब देखना है कि क्या क्या कैंसिल हो रहा है। तो देखिए फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया, सेवन से सेवन कैंसिल होगा, यानी हर से अंश कैंसिल हो रहा है। तो ये यहाँ पे ये निन्यानवे होगा और निन्यानवे से निन्यानवे कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या आपका, ऊपर बचा चार, तो यहाँ पे आप चार लिख लेंगे, बटा नीचे बचा सौ, तो नीचे सौ लिख लेंगे। इसी को आप कर देंगे चार एकम चार और पच्चीस चौक होता है सौ, तो हो जाएगा आपका आंसर एक बटा पच्चीस। आइए दोस्तों इस पूरे वीडियो के लास्ट सवाल की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। दिया है two minus one upon three into two minus three upon five into two minus five upon seven, ऐसे आगे बढ़ेंगे two minus thirteen upon fifteen. तो आइए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। तीन दूना छः, छः में से घटाएंगे तो सात बटा तीन गुड़े पाँच दूना के दस, दस में से तीन घटाएंगे, पाँच दूना दस और दस में से तीन घटाएंगे तो सात बटा पाँच, तीन दूना छः, छः में से एक घटाएंगे तो दोस्तों ये पाँच हो जाएगा, इंटू पाँच दूना के दस और दस में से पाँच घटाएंगे तो पाँच बटा हो गया सात। इसी तरह ये सीरीज आगे बढ़ेगी, इंटू पंद्रह दूना के तीस और तीस में से सैंतीस घटाएंगे तो दस में से तीन जा सात और दो में से एक जाए एक, सत्रह बटा हो जाएगा ये पंद्रह। अब देखते हैं दोस्तों किससे कौन कैंसिल हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए फाइव से फाइव कैंसिल हुआ, सेवन से सेवन कैंसिल हुआ, फिर यहाँ फाइव से फाइव कैंसिल होगा, ऐसे ऐसे कैंसिल होते जाएगा और ये फिफ्टीन से फिफ्टीन आपका हो जाएगा कैंसिल। अब बचेगा ऊपर सेवनटीन और नीचे बचेगा थ्री। अब सेवेंटी में थ्री से भाग दे देंगे तो तीन पचे होता है पंद्रह और पंद्रह में से दो घटाएंगे दो बचेगा सत्रह बटा तीन, यानी पाँच सही दो बटा तीन आपका करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये पूरे सीरीज का जितना भी कॉन्सेप्ट है वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया है तो शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम।